आज हम पढ़ेंगे important books for competitive exams और वो किस राइटर्स ने लिखी हैं। तो सबसे हम पहले देखते हैं कालिदास जी कि उन्होंने कौन कौन सी बुक्स लिखी हैं। उनकी बुक्स में हमेशा अप्सराओं का ज़िक्र होता है या फिर किसी वीमेन का तो या फिर सीनिक ब्यूटी का, और जिस भी बुक के पीछे वंशम लिखा हो वो सब उन्हीं ने लिखी हैं। तो जैसे मालविका अग्निमित्रम, तो इसमें क्या है मालविका, तो ये कालिदास जी ने लिखी है। उसके बाद रघुवंशम, तो ये भी कालिदास जी ने। विक्रमा उर्वशी, इसमें भी उर्वशी है, तो ये भी कालिदास जी ने लिखी है। उसके बाद देखते हैं पद्मावत किसने लिखी है, तो इसमें क्या है मलिक मोहम्मद जैसी, यानी पद्मावत वो बहुत ही जो पद्मावती थी रानी बहुत ज़्यादा सुंदर थी, उनके जैसी कोई नहीं थी। तो जैसी से हम याद रख सकते हैं मलिक मोहम्मद जैसी, पद्मावत किसने लिखी है मलिक मोहम्मद जैसी। उसके बाद देखते हैं मुद्रा राक्षस, ये लिखी है विशाखा दत्त, यानी जो राक्षस है वो कहाँ रहता है शाखा के ऊपर, तो इसको हम याद रख सकते हैं मुद्रा राक्षस लिखी है विशाखा दत्त। उसके बाद तुझके ही जहांगीर, ये लिखी है जहांगीर ने। उसके बाद हुमायूं नामा, तो ये उनकी सिस्टर ने लिखी थी गुलबदन बेगम। तो इसको हम याद रख सकते हैं कि गुलबदन यानी जिसकी बॉडी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, यानी उसको कोई रोग नहीं होता, कोई डिसीज़ नहीं होती, तो वो लंबी आयु जीता है। तो हुमायूं नामा किसने लिखी है गुलबदन बेगम। उसके बाद देखते हैं इंडिका, इसे इससे क्या याद रख सकते हैं मैक्स मैगस्थनीज। तो इंडिया में बहुत सारा मैग्नीशियम पाया जाता है, तो इसे हम याद रख सकते हैं मैगस्थनीज। उसके बाद गीतांजलि, ये किसने लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर, यानी गीतांजलि, गीता नाम की कोई लड़की है जो इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए अंजलि में पुष्प लेके जा रही है, तो गीतांजलि किसने लिखी रविंद्रनाथ टैगोर। उसके बाद द गाइड आर के नारायण, यानी नारायण भगवान सबको गाइड करते हैं, तो क्या आएगा द गाइड. उसके बाद टू लाइव्स किसने लिखी है विक्रम सेठ। उसके बाद a brief history of time, ये लिखी है स्टीफन हॉकिंस, यानी जो कुकर होता है हॉकिंस वो जल्दी जल्दी कम टाइम में खाना बना देता है, तो इसको हम याद रख सकते हैं। A brief history of time किसने लिखी है स्टीफन हॉकिंग। उसके बाद इकोनॉमी एंड सोसाइटी, यानी उस ये लिखी है मैक्स वेबर ने, यानी ये है वेब जाल जो मैक्सिमम होता है, यानी सोसाइटी में जो गरीब होते हैं वो गरीब रहते हैं और जो अमीर होते हैं वो अमीर बनते रहते हैं। तो इकोनॉमी एंड सोसाइटी किसने लिखी है? मैक्स वेबर। उसके बाद मिडनाइट चिल्ड्रन, ये लिखी है सलमान रशीद, यानी सलमान खान की फिल्में जो हैं वो रात को ही ज़्यादा रिलीज़ होती हैं, तो इसको हम याद रख सकते हैं। मिडनाइट चिल्ड्रन किसने लिखी है? सलमान रशीद। उसके बाद द ग्रेट इंडियन नोवेल किसने लिखा है? शशि थरूर, यानी उनकी इंग्लिश जो वो बोलते हैं बहुत ज़्यादा अच्छी बोलते हैं, ग्रेट होती है। तो द ग्रेट इंडियन नोवेल किसने लिखा है? शशि थरूर। उसके बाद द ऑडेसिटी ऑफ होप, ये लिखी है बराक ओबामा ने, यानी उन्हें होप थी कि एक ना एक दिन ब्लैक पीपल्स को भी वो मिलेगा राइट यानी जस्टिस मिलेगा, उनको सब अच्छा नहीं ट्रीट करते थे तो उन्हें ऐसी होप थी। तो वो क्या तो उन्होंने कौन सी बुक लिखी? The Odyssey of hope. तो इसको हम याद रखते हैं बराक ओबामा।